हला बोल जी दोस्तों येस टीवी की टीम आज यहां पर आ पहुंची है हम चुन्ना भटी में इस वक्त तभी हैं यमना नगर का हाल आजब को बताने वाले हैं जैसे कि आप जानते हैं कि यमना नगर की सड़कों की जो हालत है वो कुछ जादा अच्छी नहीं है लेकिन ऐसे में कुछ सड़के ऐसी भी है जहां पर बहुत जादा बुरा हाल है और उनकी वज़े से बहुत सारी एक्सिडेंट्स बहुत सारी वारदाते जो होती रहती है तो दोस्तों आज यमना नगर की सड़कों का हाल हम आपको दिखा रहे हैं मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि जो यादे याद है वो बहुत साइट से निकल रहे हैं उसका एक रीजन है और रीजन यह है कि यहाँ पर एक गड़ा आप देख सकते हैं और यह जो गड़ा है इसकी वज़े से बहुत सारी एक्सिडेंट्स अभी हो रहे हैं आईए जो अंते यहां के लोगों के विचार इस मुद्दे को लेकर यह जो सड़क तूटी हुई है सर अपना नाम बताइए मेरे नाम हर प्रिसिंग है यह देखो गंदगी कितनी है यह देखो आगे यह गड़र रुखके हुए है इतनी चोटी है गंदगी जो बातरूम की गंदगी है वह भी बाराजती है यहां रहना बहुत ही अमारे लिए बहुत रुखका है सर आपका नाम विशु गोईल सर आप इसी कलोनी में रहते हैं तो सर यहां की जो सडकों का हाल है कच्रे की प्रॉब्लम है सीवरेज को लेकर जो समस्या है उसके बारे में आपकी क्या विचार है में रोड प्रोपली मेंटेंड नहीं है सिरफ तभी रिपेर होती है जब इलेक्शन आते हैं एल्स नोबड़ीज वांटो डू एनिफिंग लास्टाइम पर यहां पर वह था होली से पहले तब यहां पर क्लीनिंग हुई थी उसके बाद से फिर से यह गंदगी है मतलब आप यह कहना चाहरे है कि कुछ समय समय पर यहां पर सफाई अभ्यान चलाया जाता है और चीज़ तो यह जानने को मिलएं कि जो हें वो रात को जाधा होते है जूस बिक्यों पर स्ट्रेट्न еньस और इस्के वज़े से हां दिखाई तरह से दिखाई दे रही है यह जो गंदगी है इससे लोगों को बहुत जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और यह जो गंदगी है इसकी वज़े से बहुत सारी परेशानिया आ रही है बिमारिया फैल रही है और हम आज इसके बारे में यहां के लोगों से बात्चीत करें आते हैं देखके चले आते हैं कोई उसका फैदा नहीं है अब यह अब आप दो गंटर हो जाएगी इनाला ऐसे कैसे चलेगा को यहां डैरी आरी है और कुछ नहीं है डैरियों का खारा गोबर आपके सामने है उसमें और कुछ हांजी बादा जी अपने नाम बताईए शार्द आपके हैं किसमक महुले में बहुत गंटर हैं अर्टीसरे दिन में इतना नाले के अंदर सैंदर तुम्हारा खड़े होने की भी आत्मा नहीं करेगी कि हम खड़े रह सके दो मिलट इतना गंद है और इतने मच्छ इन आ है पिछा नाला आए उसकी वज़े से इतना मच्छर है आप जरत देख क्या हो किस कितने मच्छर है खाला तो पहले भी ऐसी थी जी और अब भी ऐसे ही है ये कबार जितना भी आई नाले के बीच में आ रहा है ये सब लोग ही केरते हैं इस चेंबर को निकालने के लिए मेरे को तीन बार या चार बार निकालना पड़ता है अब मैं क्या कर सकता हूं जी मैं तो अपनी तरफ से पूरी मेहनत करता हूं जी बाकी लोगों का सहयोग नहीं है मेरे साथ इनका कहना है कि लोगों का सहयोगी नहीं मिल रहे हैं ये अपनी तरफ से पूरी मशक्कत करें लेकिन अगर लोगों का सहयोग मिलेगा तो सफाई को और भी चारचान लग जाएंगे मैं आप अभी बोल रहे थी कि आप लोग सहयोग करते हैं और जैसे कि इन्हों ने बताया कि सहयोग नहीं मिलता है इस बारे में आप क्या बोलना चाहेंगी आपके जाड़ू नहीं रगता हैं नहीं हैं। हमारी सच्छाई का हाल कितना तूटी पूटी फटी है। हमारी गली का हाल किते तूटी-फटी परिये है। सब्की गली बन जाती है लेकिन हमारी हर वार कह जते है कि कि बनेगी, बनेगी लेकिन आज तक कोई आया हैं नहीं सफाई बिखाई काईई करकर करमचारी सर्फ अपनी ड्यूटी पूरि कर रहा है इससे सफाई बिल्कुल नहीं हो रही क्योंकि इस गंधगी में जो मच्छर पैदा हूंगे, उन मच्छरों से बिमारिया पैदा होंगी जो कि लोगों के स्वास को नुक्सान पहुचाएगी